हलो फ्रेंड्स दिस इस शुरूती यू और वेलकम टू आर यूट्यूब चानल स्टाड़ी विच शुरूती गुपता आज की वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे रिड्रेसल एजेंसी के बारे में जैसा कि आप लोग जानते हैं हमारा टॉपिक चल रहा है कौन सा कंजूम प्रोटेक्शन अक्ट उसी के अंदर यह आता है आपको एक टॉपिक जो कि क्या है फ्रिड्रेसल एजेंसे मैंने आप लोगों को लास्ट टाइम बताया था कि जब भी कोई फ्रॉड हो जाता है आप जब कुछ भी समाल लेने जाते हैं उसमें या फिर आपको कोई डिफेक है वो तीन तरीके से केटेगराइज की हुई है एक है डिस्ट्रिक लेवल पर एक स्टेट लेवल पर और एक नेशनल लेवल ठीक है तो अब आप खुछ सोच सकते हैं माल लीजिए आप समाल लेने गए 5000 रुपे का एक दूसरा इंसान है वो समाल लेने जा रहा है तीन लाक रुपे का उससे तीसरा इंसान है वो लेने जा रहा है एक करोड रुपे का तो सब की अमाउंट में डिफ्रेंस है सब की अमाउंट्स अलग अलग है समान खरीदने की तो क्या सिर्फ एक ही एसी एजिंसी होगी जहां पर सब के सब ही जाएंगे अपने अपील लेकर नहीं इसी लिए तीन वे में केटेगराइज किया हुआ है यह है हमारा डिस्ट्रेक्ट फॉरम नेक्स्ट हमारा स्टेट कमिशन एंड थर्ड वन इस नैशनल कमिशन इसके बाद भी एक आता है इस सुप्रीम कोड जो आप जानते हैं सबसे हाइस अथॉर्ट है इस वर्ट तो दे सबसे पहले देखते हैं हम डिस्ट्रिक्ट फॉरम के बारे में डिस्ट्रिक्ट फॉरम अब इससे आप क्या समझ रहे है ऐसी फॉरम जो डिस्ट्रिक्ट के लोगों के लिए है या फिर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है ऐसा ही कुछ समझ आ रहा है बिलकुल सही समझ आ रहा है पर जो district forum है इसमें आप complaints file कर सकते हैं लेकिन किस amount तक की 20 lakhs तक की एक रुपे से लेकर 20 lakh तक का जो भी fraud हुआ है जो भी defect मिला है उसको आप अपील कर सकते हैं district forum में जब कि अगर आप state commission देखें तो 20 lakh से 1 करोड कितना है 20 lakh से 1 करोड तो यहाँ पर कितना था 20 lakh तक था मतलब 20 lakh से 1 करोड जादा नहीं होना चाहिए यहाँ फिर state में आए आप state में कब आएंगे जब 20 lakh से 1 करोड तक का आपको अपील करना है फिर आप जाएंगे national में अगर आपको एक करोड से भी ज्यादा में अपील करना है ठीक है अगर एक करोड से ज्यादा में अपील करना है तो आप जाएंगे national commission में फर्स्ट पॉइंट क्लियर हुआ, तीन होगा, यहाँ पर 20 लाग तक, 20 लाग से 1 करोड तक और 1 करोड से ज्यादा, क्लियर है यह पॉइंट, सेगेंड पॉइंट देखेगा, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट फॉरम के अंदर कौन-कौन मेंबर्स होते हैं, अब कोई फॉरम बनी है, आप माल लिजिए कोई जो भी है आप, आपके फ्रेंड्स में मिलकर कोई सोसाइटी या कोई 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 कोपरेटिव सोसाइटी या कोई भी कमेटीव नहीं है, तो क्या सिर्फ एक ही इंसान नहीं है वो नहीं, उसके अंदर आठ, 10, 2, 3, 4, कुछ तो लोग होंगे, तब मेंबर्स होते हैं और इन दोनों के अंदर, इन दोनों मेंबर्स में से एक विमेन होना बहुत ज़रूरी है, एक विमेन होना बहुत ज़रूरी है, फिर आप देखिएगा, स्टेट कमिशन में भी सेम ही है, वन प्रेजिडेंट, टू मेंबर्स और वन मस्ट बी अ विमेन, एक विमेन होनी बहुत ज़रूरी है, तो इन दोनों में सेम है, फिर अब नेशनल कमीशन है, वो नेशनल लेवल पर है वही, तो उसमें तो ओविसली मेंबर्स बढ़ने चाहिए, तो देख लेते हैं, आपे क्या है, एक प्रेजिडेंट है, चार मेंबर्स है, और चार मेंसे एक विमेन होनी चाहिए, तो यह याद रखना है, आपको तीनों में एक एक प्रेजिडेंट है, लेकिन शुरू के दो में, दो मेंबर्स हैं, जिनमें एक विमेन होगी, और इसमें सिफ चार मेंबर्स हैं, जिसमें एक विमेन होगी, ठीक है, नेक्स पॉइंट आता हमारा, President can be retired, President होगा मानलो, President के लिवे कुछ qualification होनी चाहिए या फिर किसी को भी उठा कर President बना देंगे, ऐसा तो नहीं होगा, अब हमारी country के भी अगर President बनते हैं, उनके अंदर कुछ काभिलियत होगी, कुछ qualities होगी, कुछ eligibility भी होगी, कि बही तब ही बन सकते हैं, तो वो वाली दिस्ट्रिक्ट फोरum के अंदर, President जो होगा, या तो वो retired जज होगा, या working जज होगा, या तो वो retire हो चुका है, या फिर वो भी woharking प्रोसेस में है, लेकिन कौन से court का? District court का, तो district सेम इसी तरीके से स्टेट कमिशन में हाई कोट का जज होगा चाहे रिटायर्ड हो या वर्किंग में हो तो रिटायर्ड हो जज इसके अंदर डिस्ट्रिक्ट कोट का इसमें हाई कोट का और फिर उसमें सुप्रीम कोट का ऐसे आप असेंडिंग और में इसको याद रख सकते हैं next and the last point is a person can appeal against such order to state commission within 30 days अब जरूरी तो नहीं है कि माल लिजे एक person यहां पर माल लिजे 10,000 का कुछ उसके साथ हुआ है fraud वो 10,000 के अपनी अपील लेकर आगया district forum में अब district forum ने जो भी फैसला लिया तो जरूरी हम लोग सोचते हैं कि भई नहीं हम एगरी नहीं है इससे तो फिर अब क्या करें तो उसमें उस case के अंदर वो इनसान जाएगा within 30 days state commission में ठीक है अगर वो district forum के जो decision है उससे agree नहीं करता है नहीं satisfy है तो वो जाएगा state commission के अंदर within 30 days यह याद रखना है तीनों के अंदर within 30 days 30 days के बाद अगर वो जाएगा तो कोई सुनवाई नहीं होगी तो within 30 days वो जाएगा state commission में same point अगर हम देखें तो अगर माल लीजिए कोई इंसान state commission से agree नहीं है वो चाहता है कि नहीं मैं इस decision से सहमत नहीं हूँ तो फिर वो 30 days के अंदर किस में जाएगा national commission में अब ऐसा भी हो सकता है कि वो national से भी सहमत नहीं हो जरूरी नहीं है वो same person हो कोई अलग person भी हो सकता है तो अगर in case वो national commission से भी सहमत नहीं है फिर वो जाएगा supreme court के अंदर जो के सबसे highest authority है वो decision लेगी वो final है उसके बाद कुछ सुनवाई नहीं है ठीक है लेकिन उसके लिए case है उसके लिए case क्या है वो बहुत ध्यान से सुनना अब आपको समझ आया कि state commission से national commission में जाएंगे अगर वो सहमत नहीं है तो within 30 days लेकिन यहाँ पर बोला हुआ है कि supreme court के अंदर सिफ तब जाएंगे जब जब goods जो है वो क्या है आपके एक करोड से जादा के होंगे अगर सिफ 10,000 वाला है वो district में गया चलो example देके बताती हूँ 10,000 का fraud हुआ किसी के साथ वो district में गया इससे सहमत नहीं है within 30 days वो state में आ गया अब वो इससे भी सहमत नहीं है वो national में जाने की सोच रहा है तो क्या करेगा वो supreme court में आगे वो जा नहीं पाएगा क्यों क्योंकि उसकी amount एक करोड से जादा नहीं है सिफ 10,000 की है और अगर वो supreme court तक जाता है 10,000 के लिए तो फिर वो उसकी बेवबूफी है क्योंकि उससे जादा तो वो obviously पैसे उसमें खर्च कर देगा है ना तो यह चीज है ठीक है बहुत interesting topic है और मुझे तो बहुत मजा है आपको पढ़ाने में मुझे बताना आप लोग comment section में कि आप लोगों को कैसा लगा interest आया और कुछ knowledge मिली या नहीं मिली ठीक है तो यह था overall आपका आज का redressal agencies के बारे में फिर मिलते हैं हम अपने next video में कोई भी doubt आपको तो आप मुझे comment section में comment करके पूछ सकते हैं बाबाई